नमस्कार, study with MS YouTube channel में आपका स्वागत है। हम कर रहे हैं ओल्ड क्वेश्चन पेपर की सीरीज़, जिसमें Naib Tehsildar 2013 के हमने दो पार्ट डिस्कस कर लिए हैं और आज पार्ट तीन डिस्कस करेंगे। इस क्वेश्चन पेपर की अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगी तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध है, आप वहां से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आइए देखते हैं आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है, किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की सूची से निकाल दिया गया? तो यह निकाला था मोरारजी देसाई के टाइम। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 94, पंचा पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन एवं पुनरावलोकन किसके द्वारा किया जाता है? तो यह किया जाता है राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा। अगला प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालयों में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। यह की जाती है राष्ट्रपति की अनुमति से भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, संविधान का अनुच्छेद 28 निषिद्ध करता है। तो यह निषिद्ध करता है सरकारी शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा को। अगला प्रश्न है, मोती का मुख्य घटक होता है। तो वह होता है केवल कैल्शियम कार्बोनेट। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, प्याज को छीलने या काटने पर आंखों में प्रभुत मात्रा में आंसू आने का क्या कारण है? तो यह कारण है प्याज की कोशिकाओं में विद्यमान गंधक। अगला प्रश्न है, आयोडीन युक्त नमक की मानव शरीर में क्या भूमिका है? तो यह है थायराइड ग्रंथि के कार्यों का नियमन करना। अगला प्रश्न है, किस चीज़ की कमी रतौंधी में फलित होती है? जो रतौंधी रोग है वो होता है विटामिन ए की कमी से। ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, प्रश्न 101, हार्वर्ड विश्वविद्यालय में पौर्वात्य दर्शन के आचार्य पद को स्वीकार करने हेतु सर्वप्रथम किस भारतीय विभूति को आमंत्रित किया गया था? तो वह थे स्वामी विवेकानंद। प्रश्न 102, 18 फरवरी 1911 के दिन भारत में पहली वाणिज्यिक नागरिक उड़ान किन स्थानों के बीच संपन्न हुई? तो यह हुई थी इलाहाबाद और नैनी के बीच में। अगला प्रश्न है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों की अपर्याप्तता विषयक यह टिप्पणी किसकी थी? प्रभात हुआ पर सूर्य कहाँ है? तो यह टिप्पणी की थी लोकमान्य तिलक ने। अगला प्रश्न है, मेरी महत्वाकांक्षा मुस्लिम गोखले बनने की है, अपनी महती राजनीतिक अभिलाषा की अभिव्यक्ति उपयुक्त शब्दों में किसने की थी? गो, मुस्लिम गोखले बनने की महत्वाकांक्षा मोहम्मद अली जिन्ना की थी। ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न 105 है, अहोभाव से आधुनिक भारत में स्वामी विवेकानंद के स्थान को मानव जाति को भारत की महानतम then के रूप में किसने रेखांकित किया था? यह किया था भगिनी निवेदिता ने, जिसे हम सिस्टर निवेदिता के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न है, एडवर्ड सप्तम के राज्यारोहण का उत्सव मनाने के लिए 1903 ईस्वी में आयोजित दिल्ली दरबार में उपस्थित होने के वायसराय लॉर्ड कर्जन के आदेश की अवहेलना करने का साहस किस देशी रियासत के शासक ने दिखाया? तो यह दिखाया था मेवाड़ के शासक ने। प्रश्न 107 है, सन 1921 ईस्वी में महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम की स्थापना के लिए डेढ़ लाख की धनराशि की व्यवस्था करने का श्रेय किसे है? तो यह श्रेय जाता है डॉक्टर प्राण जीवन दास मेहता को। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी की कृति हिंद स्वराज की रचना किस लेखन विधि में हुई थी? तो यह हुई थी संपादक और पाठक के बीच वार्तालाप। ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 109 है, मूलतः हिंद स्वराज है, यह एक सभ्यता का विमर्श है। Option B. Mahatma Gandhi के अनुसार आधुनिक सभ्यता की सबसे बड़ी उपलब्धि है व्यापक विनाश के हथियारों का आविष्कार। प्रश्न 111, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से पूर्व जनमानस को आंदोलित करने वाली भावनाओं को अधोवर्णित प्रभावी काव्याभिव्यक्ति किसने प्रदान की? जो नीचे लाइनें दी गई है, कविता की लाइनें हैं, तो ये लिखी थी सुभद्रा कुमारी चौहान ने। यह झांसी की रानी लक्ष्मीबाई पर लिखी गई थी। प्रश्न नंबर 112 है, सन 1924 में प्रकाशित हिंद स्वराज का प्रथम अमेरिकी संस्करण किस शीर्षक से प्रकाशित हुआ था? तो यह हुआ था sermon on the sea. Option B सही उत्तर होगा। प्रश्न 113 है, आर सी दत्त की महत्वपूर्ण कृति इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया के अध्ययन के उपरांत महात्मा गांधी ने क्या प्रतिक्रिया व्यक्त की? तो उनके नेत्र अश्रुपूरित हो गए थे इस किताब को पढ़कर। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु का परित्याग करने हेतु कौन सी मनोदशा महात्मा गांधी के अनुसार अनुकूल थी? तो यह थी वांछित वस्तुओं का बेहतर विकल्प मिलने पर। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी के प्रति अपनी तीव्र नापसंदगी को जाहिर करते हुए विंस्टन चर्चिल ने उन्हें भारत का अर्धनग्न फकीर की संज्ञा किस अवसर पर प्रदान की थी? तो यह की थी दांडी मार दांडी यात्रा के समय। प्रश्न नंबर 116 है, किस पुस्तक के विषय में महात्मा गांधी ने यह अभिमत व्यक्त किया है कि इसका लेखन रक्त एवं आंसुओं से हुआ है? तो यह पुस्तक थी अनटू this last. Question 117 है, भारतीय संविधान की उद्देशिका की विचक्षणता से कौन से विख्यात राजनीतिक चिंतक इतने प्रभावित हुए कि सामाजिक और राजनीतिक सिद्धांत पर अपने महत्वपूर्ण ग्रंथ का श्री गणेश उन्होंने इसे शब्दशः उद्धृत करके किया? तो यह थे sir Ernest Barker. Option B सही उत्तर है। प्रश्न 118 है, मनुष्यता और मातृभूमि के कल्याण के लिए गांधी जैसे विरल व्यक्तित्व इस धरती पर यदा कदा ही अवतरित होते हैं। महात्मा गांधी का यशोगान इन शब्दों में किसने किया? तो यह किया था डॉक्टर प्राण जीवन दास मेहता जी ने। क्वेश्चन 119 है, महात्मा गांधी सन 1936 और 1945 के मध्य अपने शिमला प्रवास के दौरान प्राय मेनोरविल में ठहरते थे। यह भवन किसकी मलकियत था? तो यह था राजकुमारी अमृत कौर की मलकियत, जो स्वतंत्र भारत की पहली महिला स्वास्थ्य मंत्री भी रही है। लास्ट लास्ट प्रश्न है 120, ब्रिटिश राज के दौरान शिमला पर एक निगाह दौड़ाने के बाद किसका आक्रोश इन शब्दों में फूट पड़ा था? यदि किसी को यह कहा जाए कि बंदरों ने इसका निर्माण किया है तो इतना ही कहा जा सकता है कि क्या कमाल के बंदर हैं। यदि वे दोबारा ऐसी कोशिश करें तो उन्हें गोली से उड़ा दो। तो यह कहा था सर एडविन लुटियंस ने। तो ये था हमारा Naib Tehsildar 2013 का क्वेश्चन पेपर जो हमने पूरा सॉल्व कर दिया है। अगले वीडियो में मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।